वेल्कॉम अगेन टेट्रास वीडियो लॉर्ने हम लोगों ने अब चेप्टर टू विल एक्जाम्पल्स सब कंप्लेट कर दिया ठीक है अब हम लोग उस क्वेश्चन को आपके सामें डिस्कस करने जा रहे हैं चुब डुक में नहीं है उसकी प्रोपर्टिस जरूर है लेकि में आके सामने कुछ फामिले डिस्कस करूँगा आप जरा ओन फामिलोस ग्यां से लेकिए एगिए मैं पेला फां आपके सामने लिख रहा हूं ऐल्फा क्लस बीठा का होल स्कॉए देखेंए ऐलफा कॉर है इ Alephा कोल है ए यह कोल है यह उस्कोई होता है बताइए ए स्कॉयल plus b square plus 2ab यह देखे यह है a plus b का whole square a की लिए मैंने एलफा रिखा और b की लिए मैंने का रिखा बिटा तो alpha plus beta का यह whole square का formula बन गया सब जाथे हैं अब इस formula से मैं एक नया formula बनाऊगा दिरेक्ट लिए अगर मुझे इसका formula बनाता हो तो मुझे क्या करना पड़ेगा, alpha plus beta का whole square, यह 2 alpha बिटा इरज लाइए, यह देखिए, यह देखिए, तो alpha square plus, इधा क्या मच गया, alpha square plus beta square, पर सनी, alpha plus beta का whole square का formula होता है, alpha square plus beta square plus 2 alpha beta, लेकिन मुझे इस पूरे main number में से इसका formula बना रहा है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके साथ जो 2 alpha beta, right side में लिखा है, वो कहां आना पड़ेगा, left side में आना पड़ेगा, तो देखिए, इसका क्या formula बना बन दिया, alpha plus beta का whole square, minus 2 alpha beta, ठीक है, जड़ा ध्यान से देखिए, यह क्या है, यह zeros का sum है, याद करिए, आपने zeros माने थे alpha और beta, sum है alpha plus beta, और यह product है, alpha beta, अगर मुझे बहरे question में कि इसकी value दिखा दो, तो मैं direct formula निकार इन दोरों की value, question में से फुर्ट कोड़ों का मेरा answer तो जैसे मैं आपको इस formula के through, इसका formula बना कर दिखाया, ऐसे तीनिया चार formula हैं, जो मैं directly लिखा, ठीक है, अब देखिए, एक formula तो आपके सामने लिखा हूँ है, मैं फिर भी लिखते रहा हूँ, यह मैं यहाँ लिख देता हूँ, formula है, चलिए, alpha square plus beta square का formula होता है, alpha plus beta का whole square, minus 2 alpha beta, देखिए, यह पूरा का पूरा formula है, इसका फिरा, लेकिन, लेकिन बना हमने इसका दिया, इसका बना दिया, 2 alpha beta को है लिख लिया है, तो अब आपको direct यह formula याद करना है, कि जब दी कभी आज से exam में बुचे, find the value of alpha square plus beta square, तो direct formula याद रखिए, alpha plus beta का whole square minus 2 alpha beta, अब मैं बागी के सारे formula भी direct लिख रहा हूँ, अब लग करिएगा, alpha cube plus beta cube, अब देखे direct formula क्या होता है इसका, alpha plus beta का whole cube minus 3 alpha beta, bracket में alpha plus beta, यह पूरा का पूरा formula ना इसका है, याद तरिये 9th class के 2.6 exercise, a plus b whole cube, a cube plus b cube, इसले आओ, plus 3ab, bracket में a plus b, लेकिन बना मैंने formula इसका दिया, अब बताएए यह कौन है, zeros का sum, यह कौन है zeros का product, यह क्या zeros का sum, तो अगर आपको alpha cube plus beta cube का direct formula लगाना है, तो आप इसे लगाए, ठीक है, और इस formula सो जानते है, alpha square minus beta square, a bracket में alpha और beta plus, चलिए पहले इसका पढ़ते है, alpha minus beta का formula क्यों होता है, alpha minus beta का formula होता है, under root, alpha plus beta का whole square, minus का 4 alpha beta, देखिए, आप इसका formula खोल दीजिए, और इसको उसके solve कर दीजिए, इसकी का answer आएगा, इसकी ओपर से जैसे मैंने square हटा दिया, तो square हटा आगे वर ने root लगा दिया, तो यह direct formula याप करिए, इसका formula है यह, alpha minus beta का, ठीक है, और आप alpha square minus beta square का formula, एक बार alpha और beta को plus, और एक बार alpha और beta को minus, यह जिए, ठीक है, लेकिन यह, जो minus beta में, इसका formula आपने अडियो भी पढ़ा, तो आप इसको क्या formula बढ़ेंगे, alpha plus beta यह रहा, और इसका formula यह रहा, अंडर root, alpha minus beta का whole square, minus 4 alpha मेट का, प्रस आएगा है, alpha minus beta का whole square minus 4 alpha मेट का, तो यह सारे formula अगर आप याद करेगे, तो एक्जाम में जो नई वराइटी ना question अब प्यवर में आप रहा है, वो आपसे तरी होगा, जब याद करिए, समझीए, कैसे बना, formula इसका है, लेकिन निकाल इसका दिया, formula इसका है, निकाल इसका दिया, ठीक है, यह direct formula, और इसका formula बोलेगी, जब आप कर लेंगे, तो फिर आपको question करने में प्रॉब्रम निया आएगी, मैं question में आपके साथ discuss कर रहा हूँ, तो चलिए, सबसे प्राइब question मैं आपके साथ discuss कर रहा हूँ, एक question है, alpha and beta are the zeros of polynomial functional अनाम मैंने कोई भी fx लिख दिया, x square minus xx plus 8, can I find the value of alpha upon beta plus beta upon alpha, question को दियां से समझे, पहचा दिये, पे देखे, क्यारा है कि alpha, beta इस polynomial के zeros है, ठीक है, कोई भाग नी, क्यारा है किसका answer भी आपके सिखा है, यह quadratic formula है, क्योंकि degree discrete 2 है, अब देखे क्या आपने, सबसे पहले, आपको किसी लगी answer रहा, देखे, साथ में मैंने कितना सारी question लिखे हो, ठीक है, आपको किसी लगी answer रहा हूँ, सबसे पहले आप पो लिदो में रता है, x square minus 6x plus 8, इसकी नीचे लिखे, ax square plus bx plus c, ठीक है, आप यह को comparison कर लिए, बताइए, यह x square से पहले a है, तो a की value पार रहा हूँ, x से पहले b है, तो b की value minus 6, c का answer क्या होगा, 8, सबसे मेला काम आपको यह करना है, मैं कहता हूँ, किसी को यह answer मिना आप, छोड़ो करे, आपको सबसे पहले जो common काम सब में करना है, common काम जो सब में करना है, सबसे पहले एक function लिखना है, polynomial गया है, उसका ax square plus bx plus c, जो इसकी standard polynomial की form होती है, उससे comparison करके ABC कारना है, सोच के दिखिए, अगर आपके ABC गलत सरे अप्ट हो गए, यह आपने कोई minus का sign चोड़ दिया, यह गलत लगा दिया, तो आपका तो सारा question आपका बेकार कुए है, first stand में ही आपने marks कट गए, तो पुरा question आपका जिरो हो गया, ठीक है, अब क्या करेंगे सबसे पहले, alpha plus beta लिगा, formula होता है, minus b upon a, पहले minus लिख लेंगे, b की value तब देखिए की question में, और a की value उबर, minus minus plus 6 आपके, अब alpha लिटा लिगा लिगा, यह देखिए, formula होता है, इसकी यह कौन है, बता है, यह c की value कितनी है, 8 और इसकी बाद, इतना तो, कौन काम आँख बद करके, आपको सारे question में करना ही है, करना ही है, देखिए, a, b, c की value निगा लिगा लिगा लिगा, और summa product निगा लिगा, किसका summa product निगा लिगा, zeros का, यह कौन है zeros, alpha और beta, चीक है, 2 zeros क्यों है, तोबी डिग्री इतनी हो गई, 2, इसकी zeros में कितनी हो गई, 2 हो गई, बताए, आराम से को हिल दी नहीं, देख लिए जया, अपने 2.2 में, verification में formula पढ़ा था, alpha प्लस beta, minus b upon it, sum का formula, यह sum है, alpha और beta, zeros का sum, और यह उग्र का product, c upon it, चीक है, तो sum का भी product है, sum का भी answer आगिया, product का भी answer आगिया, अब मुझे किसका answer निकालना है, लिए यह, अब मुझे answer निकालना है, alpha upon beta, plus beta upon alpha, इसका answer निकालना है, और पैसे तो, अंजर आएगा लिए, तो मुझे इसको simply हाई करना पड़ेगा, बताएए, इसका LCM क्या हुए, alpha beta, यह देखे, ठीक है, alpha और beta का, जो LCM रहेंगे, alpha beta, जब मैं beta का table link, दोनों पर चलाँगा, तो beta cancel हो जाएगा, alpha को alpha से multiply करेंगे, तो क्या आएगा, alpha square, अब alpha से alpha कट गया, beta को beta से multiply करेंगे, तो क्या आएगा, beta square, ठीक है, अब ज़राइग इसको पढ़के समय, यह क्या लिखा हुए, alpha square, plus beta square, यह रहा formula, alpha square plus beta square, direct formula, बताए, अब तो आपको क्यों में value value खुट करनी है, बताए, alpha plus beta का answer आपने क्या निकाना था, 8 square, minus 2, यह दे को क्या निकाना है, alpha beta, और alpha beta का answer 8, sorry, alpha plus beta का answer आपने क्या निकाना था, 6 निकाना था, 6 square, minus 2 into 8, और निचे, alpha beta की value बताए, इतनी, 8, इतनी, तो बताए, 6 का square क्या हो गया, 36, minus 16, upon 8, minus कर दीजिए, 20 upon 8, इतनी, 6 में 6 गया, 0, 3 में 7 गया, 2, और यह दोनों नमबर कटते हैं, एक और कटके क्या आगया, 4, 5 जा, और 4, 2 जा, आपना आणसर आगया, 5 upon 2, अभी मैंने, अच्छे जे प्रेक्टिस के लिए, खूर सारे कोश्चन दिखे हुए, सब मैं आपके सामने, डिस्कूस करने वाला हूं, लेकिन आप पहले इक बर, समय लेजिए, करना क्या है, पहले जिखना है, ABC से कंपेर्जिन करके, कोफिशिंट निकालने है, स्टेंडर फॉर्म से कंपेर्जिन करके, alpha प्लस beta निकालना है, alpha बेटा निकालना है, जब आग समय प्रोड़क्ट निकाल लो, उसके बार, देखो, किसको simplify करके, alpha निकालना है, alpha बेटा निकालना निकालना की कोशिश तरनी है, क्योंकि इन दोनों के अधसर आखके पास हैं, ठीक हैं, एक उस्टन आपकरते हैं, चलिए, ये 0 दोगए, और, फॉंक्शन का नाम, ABC की वेल्यू, और, ये सब मैने में बिटो दिया, ये देखे, चलिए, बताईए, फॉंक्शन का नाम क्या है, फॉंक्शन का नाम है, यहां पर लेते हैं, फॉंक्शन का नाम है, 3X square, प्लस का 2X, माइनस का 6, इसके नीचे लिएते हैं, 3X square, प्लस BX, प्लस C, बताईए, एक वेल्यू क्या होगई, 3 जो X2 से पहले हैं B का अंसर क्या हो गया? 2 और C का अंसर क्या हो गया? माइनस का 6 चलिए मैंने अभी नी जिखा किस काम से निकालना है अभी इस एक नाम है किस काम से निकालना है अभी तुझे जो कौन काम है वह को कर रहा है Polynomial लिखा Standard Form लिखी A, B, C का comparison किया कौन C है, कौन B है, कौन A है सबसे पहले इसके 0 ना है Alpha, Beta जो सम निकालना है जल्दी से सोचिए सम का formula क्या बताया था मैंने माइनस बिखने के बाद देखी question में B कितना है? 2 और A की value कितनी है? 3 चलिए, Alpha, Beta निकालना है जो मैं, Alpha, Beta निकालना है उसके बाद चेक करना है कि आपको किसका अंस निकालना है बताई किसका अंसा निकालना है Alpha, minus, Beta का चलिए, Alpha, minus, Beta का सबस्काइब Alpha, minus, Beta का formula यह रखो देखे, यह रहा ममुला equal, बताई यह क्या बता था Alpha, plus, Beta का whole square, minus, 4, Alpha, Beta आप इस formula को को खोल के देखेंगे यह यह answer है ठीकिया, आप इस formula को खोल के देखेंगे तो यह ही answer है चलिए, कौन बताएगा अंडरूट Alpha, plus, Beta की value पहले से रही काल रखिया आपने minus, 2, upon, 3, bracket 1 बताईए, Alpha, Beta की value क्यानी काल रखिये, minus का 2 कितना हो आगया बताएगे कितना हो आगया square करिए, 4 upon 9 minus, minus, plus, 8 हम एंगा, L से देखेंगे चलिए, L से देखेंगे अंडरूट क्या है ना, 4 plus 72 upon 9 इस रहेखेंगे, 9, 8, 72 plus 4, कितना हो गया 76 upon 9 की देखेंगे, ठीक है 76 के factor करिए यह आएगा 76 के factor निकालिए 19, 4 जा तो यह हो गया, 2 root 19 और 9 का अंडरूट क्या होता है 3, देखेंगे 76 के जब आप छोटे-छोटे pair बनाएगे तो दो बार 2 आएगा, एक बार 19 आएगा तो अंसर आगे है 2 तो पेर बनेगा 2 का, 2 बार आगया अंदर 19 और 9 का अंडरूट क्या होता है 3, यह आप का अंसर आगया 1st part का अंसर आगया बस क्या कि आप डारेक्ट फोटे देखेंगे, अलफा माइनस बीटा का डारेक्ट फोटा बस आइफा निकालना है alpha square षफicon प्रूट quase betta 2 यह तो नहीं इसर बीटा स्कॉयर है और alpha square षफ себह निकालना निकालना है जो छीच काम की हो स्कॉय रखते हैं बस यह सब formulaशन है निकालना है alpha square वेटा स्कॉयर का cas ऐ alpha cows a eftaphonists करते हैं बस खाली वेल्वा पुट करके सिंप्लिफाइड कर पहा है यह आप पहले रहेंग्मेंट करका है बोले आलफा प्रॉस बिटा कितना हो गया माइनस तू अपॉर स्कॉईर और बताये एल्फा बिटा की वैल्यू किती थी माइनस का 2 बताये क्या हो यहां प्लस के फूर और फूर नाइन जा 36 अपॉन नाइन और आपका अंसर आ गया 40 अपॉन नाइन यह देखें यह नंबर यह से करते नहीं है तो आपने सेक्ड बाट का भी आंजा निकालती है किसका आंसर ने आवा है एलफा क्यूप प्लस बीटा की ओप पर एड़ा पर डिजिए एलफा क्यूप प्लस बीटा क्यूप को अब सब करते हैं बताके Castle अभी आपने लर्ण नहीं किया कोई नहीं किताओ है प्रमदा का पूर्ट की एल्फापवी बिता सोच के चिरिके अगर सब कूछ आ गया आ प्रमळा याद नहीं बूट ब्रेकट में माइनस का 2 कि फिर से अलफा पेस बीटा आगया जाएका तो मांइस का टू अपन थे इज़ेखिए थिए या आगया तो दोनों का एलसे पडिक यह है एट मैइस ओंडर ऐट सीसरी कैंसेल हो गया तीन बड़ मांइस है तो मैंदस आएका टुटेज़ा इन दोनों का यह थे 27 नहीं आगया एट माइनस आहां वन टीरो एट अंसर आगे है माइनस ता हैंड़र अपॉल ट्विटी सेवेन इदेखिए एट कैंगे देखो चोचल इंपर निगा लान वन अपॉन लाइब कितना असान अब ऐसे लीडी तो वैली नहीं इंगि क्या पना पड़ेगा इसका एल्सी अपना पड़ेगा यह देखिए लाइक लीड़ा कट कि बीटा कट गया अब बदा अब अलवाटाइए अब माइनस का 2 तो माइनस के 2 अपॉन ये जो 3 जा ये डिवाइड में आ गया, ठीक है, ये देखिए, 3 डिवाइड में आ गया, माइनस माइनस कट गया, 2 गट गया, बोरो क्या अंसर हो गया, 1 अपॉन 3 अंसर, देखाए अपनों और इंटरेंट फॉम्ला का लाग ले पर वैल्यो निकालना है, प्रोटक्स निकालना है, और उसके बाद जो जो कोशिन कुछता जाए, इसका फॉम्ला लगाते जाएगे, हम आ लिए इसका तो कोई फॉम्ला है नी, तो पहरे सिंप्लिफाइड करके LCM लेना पड़ेगा, और दिखाए आपने, जैसे LCM लेना, अलसा बिटा और अलफा बीटा आगए, किसी भी तरहें आपको यह सब्सक्रिन बनाना है, जिसे आप इसके लिए कोशिन कोई होगे, ठीक है, एक और कोश्न करते है, फिर एक और कोश्न करते है, चलिए, बृदा यह फॉंक्षन क्या है, अब इस पॉस्टिन की बाद चलते है, प्लस BX प्लस C बताईए A की वैल्यू क्या हो गई? देखिए A की वैल्यू हो गई 1 B का अंसर क्या हो गया? X के साथ क्या रिखा हो गई? खुशन लिहा है तो 1 लेकिन minus का sign है तो minus 1 और C की वैल्यू क्या हो गई? minus का 4 अभी देखना चाहने का होना है अब तो पहले संग निकाल, minus B upon A, पहले minus को लिख लो, फिर देखो B का answer क्या है, minus 1, और A की value की 1, minus minus plus 1 upon 1, 1, alpha बिटा का formula बता हो क्या है, C upon A, और C की राट्युकि राट्युकिन है, minus 4, और A की value 1, तो क्या हो क्या है, minus 4, अब बचाहिए किसा answer निकालना चाहते है, 1 upon alpha, plus 1 upon beta, minus alpha बिटा, ठीक है, आईए, अलसे में, इसमें तो alpha बिटा है, बस हमें तो इन दोनों का L से में लेना लिए, और यह ऐसी चलता रहेगा, ठीक है, आरहा हम पुरातों बसमच, alpha बच गया, क्या बच ले बिटा, बिटा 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 क्या बच गया, alpha, देखो L से मे बिटा बिटा से, बिटा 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 क्या बिटा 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 क्या बिटा बिटा क्या बिटा बिटा क्या बिटा बिटा क्या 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 बिटा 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 पहले पोरिनोमेल लिखा, फिर स्टेंडर फॉर्म लिखी, एबीसी निकाला, सम निकाला, प्रोड़क्ट निकाला, उसके बार देखा किसका अंसर निकाला, ठीक हैं, और यह करें, चलिए देख करते हैं, फिर यह सब अपनियाब करिएगा, चलो यह बारा करते हैं, अच्छा बता, यह function है, x square, प्लस का x, माइनस का 2, बता, यह hकी value, 1, b का अंसर बी, 1, और c का अंसर, माइनस 2, ठीक हैं, अब ABC से निकाल लिया, अब पहले सम निकाला, अभी तबना क्या निकालना है, पहले सम निकाला है, formula माइनस b अपने, माइनस b, एक एक वैली उन, तो माइनस 1 अब बताइए किसका निगातना चाहते हैं अब अब एसे तो अंसर डारेक्ट आएगा निए अब आपका दिवागा फिल्फुल थोड़ा-फ़ड़ा ठीक सोच रहे है तो बताइए लों का एल्चेम क्या आगया अल्फा से अल्फा गट गया वह बीटा बीटा से बीटा कट अब यहां आपको के मच किया अभी अपने ये अल्फा मायनुसल्दा का फ़ॉम्ला बढ़ा था चाहे बेटा-वाइनसा हो चाहे ऐल्फा मायनस बीटा हो एक ही फ़ॉम्ला ए अल्फा भॉल स्कॉयर माइनस फोरल फीड़़ड़़ और नीचे एल्फा गिए क्यूंकि ना तो जब आप इसे फूलेंगे, तो चाहे आप इसे एलफा माइनस बड़ा का ओल्डी स्कॉयर को लिजिए यह देखो आप पर ने देखर, यह अपने चाहे अपने चाहे अपने चेह अपने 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 निका चाहे टो दो तो नो का एक ही फॉटला है चीक, तो फिलाल हमें इसका अंसर देखिए डियर्ट फॉम्ला हम रहा है, अब बताईए alpha plus beta की value कितनी है, minus 1, under root का find केवल ओपर है, नीचे नहीं है, minus 1 के ओपर क्या रहा है, square, देखो alpha plus beta की value minus 1, minus 4, बताऊ alpha बिटा की जगे क्या लिखू, minus 2, ये देखिए, और नीचे alpha minus 2, बताईए, minus 1 का square क्या हो गया, 1, और minus minus plus, और 4 की जगे, 8, बताईए, उपर बच गया, under root 9, नीचे minus 2, बताईए, 9 नाट रूट क्या होता, 3, और नीचे 2, और sign लगा दीजिए या तो उपर या पीछ, या आसर, चीक है, इसमें भी calcium लेंगे, जब calcium लेंगे, तो उपर और alpha square plus beta square है ना, उसका फोला ना दीजिए, ये भी alpha plus beta, और alpha beta की value code कर दीजिए या answer है, तो इतने सारे questions मैंने आपके सामने किये, अच्छे से discuss लिया है, आपको तरीका बता रहा है, common चीज, हमेशा, ABC लिगा लिगा, सब प्रोड़क्त में लाला, सिर्देट नाएटी किसक आप एक ही formula है, इसके ज़्यादा इसके ज़्यादा नहीं और value code कर देखें, अब calculation आपके अच्छी होनी चाहिए, आप इससे practice करिए, आपके बास कोई extra किताब हो, उसमें से question करिए, और कुछ और आपके last question है, तो करिए, ना हो तो उसे WhatsApp के डाल दीजिए, हम लोग आपके all the day, thank you, good day.